कब तक और कहाँ तक भागोगे? भागने से समस्या का समाधान नहीं होगा। समस्या का समाधान उससे लड़ने से होता है, जैसा डायरेक्ट एक्शन डे वन में गोपाल पाठा ने किया था। जी हाँ, ये वो नायक है जिसने डायरेक्ट एक्शन डे में एक के बदले दस को मारने का संकल्प लिया और दूसरे ही दिन डायरेक्ट एक्शन डे खत्म हो गया। ये पूरा वीडियो देखिए और पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। जय श्री राम। जी।
नमस्कार दोस्तों, बंगाल की हालत ख़राब है, आप सभी बहुत अच्छे से जानते हैं। लेकिन और इस हालत का ज़िम्मेदार बहुत से लोग भाजपा को ठहरा रहे हैं, चाहे वो लेफ़्ट के हों, चाहे वो भाजपा समर्थक हों, चाहे वो कोई भी हो। और ठीक भी है, देश में केंद्र में बैठी है भाजपा तो ज़िम्मेदारी तो उनको देनी ही पड़ेगी। ठीक है, अब हम थोड़ा सा ना राजनीति से हट कर बातें करते हैं। हमें पता है कि कश्मीर में उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में क्या हुआ था। हम सभी जानते हैं कि कश्मीर से कश्मीरी पंडितों को, जो कि हिंदू हैं, उन्हें मार मार कर, उनका बलात्कार करके और उनका जो उनके मन में आया वो सब कुछ उन्होंने किया और उस तरीके से प्रताड़ित करके उन्हें कश्मीर से भागने पर मजबूर किया। और क्या हुआ, हिंदू वहाँ से भाग भी गए। ऐसा ही कुछ अब वेस्ट बंगाल में हो रहा है, जिसे हम ठीक से समझ नहीं पा रहे हैं अभी भी। अभी भी हम क्या कर रहे हैं, तो हम अभी भी इसे सिर्फ राजनीति से जोड़ के देख रहे हैं और हम सिर्फ इतना समझ पा रहे हैं कि भाजपा राष्ट्रपति शासन लगा देगी तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। अरे भाई, कब तक गलतफहमियों में जियोगे? कब तक सरकार, प्रशासन, पुलिस, फौज और इनके पीछे खड़े होके जीने की कोशिशें करोगे? थोड़ा सा प्रैक्टिकल होके सोचो। जब तक तुम सरकार, प्रशासन, कानून और इन सब के भरोसे जिंदा रहोगे तब तक जी नहीं पाओगे। आज बंगाल में तुमको कुछ दिन के लिए राष्ट्रपति शासन लगा के समझ लो बचा भी लिया जाएगा, उसके बाद क्या होगा? आखिर कब तक बंगाल में राष्ट्रपति शासन लगाया जा सकेगा? और ये केवल बंगाल की कहानी नहीं है। अपनी आंखें खोलो और ध्यान से देखो, पूरे देश में हजारों लाखों की संख्या में मिनी पाकिस्तान तैयार हो चुके हैं। आप यदि कभी अपनी आंखें, अपने ज्ञान चक्षु खोलकर देखेंगे तो आपके भी चारों तरफ कहीं ना कहीं ये ऊंची ऊंची मीनारें और शोर करते भोंपू दिखाई दे जाएंगे, जहां से किसी भी दिन डायरेक्ट एक्शन डे की बात होगी और आपको आपके घरों में घुसकर काट दिया जाएगा। कारण? कारण ये कि आप में प्रतिकार की क्षमता नहीं है। अरे कोरोना से तो रोग प्रतिकारक क्षमता बढ़ाएगी, आपको पता है। जब आप रोग प्रतिकारक क्षमता बढ़ाओगे तो कोरोना से बच जाओगे, लेकिन आपको ये नहीं पता कि देश के दुश्मनों से, जिहादियों से आपको आपकी आत्मरक्षा की क्षमता बचाएगी। ये क्यों नहीं समझ में आता है? कब तक सरकार, प्रशासन, पुलिस के पीछे पड़े रहोगे भाई?
अपने आप को अगर बचाना है तो खुद को तैयार करो, आत्मरक्षा की तैयारी करो। आत्मरक्षा जब तक नहीं करोगे तब तक तो ईश्वर भी आपको नहीं बचाएगा, क्योंकि हमारे शास्त्र तो साफ-साफ कहते हैं कि यदि आप खुद अपने आप को नहीं बचा सकते हो तो ईश्वर भी आपको नहीं बचाएगा। इसीलिए हमारे शास्त्रों में शस्त्रों को महत्व दिया गया है। हमारे हर देवी देवताओं के हाथों में शस्त्र दिए गए हैं, उन्हें खाली कमल नहीं पकड़ा दिया गया, उन्हें खाली फूल नहीं पकड़ा दिया गया, उन्हें शस्त्र दिए गए हैं हाथों में। कारण यही है कि यदि अपनी रक्षा करनी है तो शस्त्रों को अपने साथ रखना सीखो, अपनी आत्मरक्षा करने की सोचो। लेकिन ऐसी कोई सोच हमारी है ही नहीं। हम क्या करते हैं, कुछ भी गड़बड़ होगा तो हम लग जाएँगे अपनों की ही टांग खींचने। हमें पता है, हमें भरोसा है और हमें विश्वास भी सिर्फ एक पे ही है और वो है भाजपा। हम जानते हैं कि यदि हिंदुओं के लिए कोई है तो वो है भाजपा। लेकिन जब भी कुछ गड़बड़ होगा तो हम सही तरीके से गलत का विरोध करने की बजाय हम इनका विरोध करेंगे। हम बिना किसी पॉलिटिकल सिचुएशन को, बिना किसी पॉलिटिकल बैकग्राउंड को, लोकतंत्र और संविधान की मजबूरियों को समझे बिना हम खाली चिल्लम पुकार करेंगे और अपनों का ही मनोबल तोड़ के उन्हें नामर्दगी जैसे शब्दों से अपमानित करेंगे और हम सोचेंगे कि यही हमें बचाने आएँगे। अरे भाई, एक तरफ रहो ना, या तो तुम उनके ऊपर भरोसा मत करो या उनको गाली मत दो, दो में से एक काम, लेकिन नहीं, दोनों काम करेंगे, उन पे ही भरोसा है और उनको ही गाली भी देंगे। और ये एक तरीके से ना सबसे बड़ा थूक कर चाटने जैसा उदाहरण है, थूक चाटने जैसा। क्यों? 2014 में हमने जिताया, क्यों जिताया? क्योंकि हमें इन पे कुछ भरोसा आया। 2019 में हमने उससे भी ज़्यादा वोट देकर इनको जिताया, क्यों जिताया? हमें इन पर भरोसा। अब 2014 से 19 के बीच में हमने कई बार इन पर लानत फेंकी कि भाई 5 साल हो गए, तुमने राम मंदिर नहीं बनाया, तुमने 370 नहीं हटाया, तुमने फलाना नहीं किया, ढिमकाना नहीं किया। और इतना ही नहीं, हमने इन्हें ये भी कहा कि अगर तुमने राम मंदिर बना दिया तो हम तुम्हें ही ज़िंदगी भर वोट देंगे, हम तुम्हें अपना मसीहा मान लेंगे, फलाना ढिमकाना बहुत कुछ। लेकिन राम मंदिर बनाने के लिए आगे भी बढ़ गए, सब कुछ हो गया। लेकिन अब जब भी कुछ छोटी सी बात होती है तो हम सीधा उठ के भाजपा को गालियाँ देना शुरू कर देते हैं, हम इन्हें अपमानित करना शुरू कर देते हैं। हम ये नहीं सोचते कि हमारी खुद की क्या औकात है। हम अपने घरों से सारे लोग यदि वोट देने भी निकल जाए ना, यदि सारे हिंदू वोट देने निकल जाएं तो हम आसानी से अपने आप को बचा सकते हैं, लेकिन हम तो वोट देने भी नहीं जा सकते हैं। शास्त्रों और शस्त्रों की बात तो बहुत दूर की है।
तो राजनीति की बात छोड़ दें तो सिंपल सी चीज़ ये है कि आप भूल जाइए कि आपके पीछे कोई है, आपको बचाने वाला कोई है, या कौन सी राजनीतिक पार्टी आपको बचाएगी या कौन सा नेता, कोई नहीं बचाएगा। यदि भाजपा नहीं बचा सकती तो कोई नहीं बचाएगा, ये तो आप लिख के ले लीजिए। तो आपको अब विश्वास है कि भाजपा आपके लिए नहीं है, भाजपा आपको नहीं बचा रही है, तो बाकी भी आपको नहीं बचाएँगे। जब कोई नहीं बचाएगा तो कौन बचाएगा? हम खुद बचाएँगे। यानी इस वीडियो को बनाने का सार ये है कि आत्मरक्षा की तैयारी कीजिए, अपने आप को बचाइए, अपने क्षेत्र में लोगों को अपने आप से जोड़िए। ये मेरा भरोसा है कि अपने आसपास के लोगों को अभी हम नहीं जानते हैं, जबकि ये जिहादी जिनसे हम लड़ना चाहते हैं वह दूर दूर तक के इलाके के लोगों को जानते हैं। ये अपनी निशानियों को बड़े शौक से, बड़े गर्व से लगाते हैं। हमें अपनी निशानियां लगाने में भी शर्म आती है। अभी भी, आज भी 2020-22 आ गया है, 14 से लेके, तब भी हमें अपनी निशानियां लगाने में शर्म आती है। ये बड़ी ताज्जुब की बात है कि हम बातें करते हैं जय हिंदुत्व, हिंदू राष्ट्र, फलाना ढिमकाना, लेकिन हम खुद हिंदू नहीं बन पा रहे हैं अभी तक। तो हिंदुओं, उठो, जागो और अपनी रक्षा की जिम्मेदारी खुद लो, अपनी, अपने समाज की, अपने क्षेत्र की रक्षा की जिम्मेदारी लो। अपने लोकल एरियाज में अपना छोटा-छोटा संगठन बनाओ, छोटा-छोटा ग्रुप बनाओ जिसमें 25, 30, 50 लोग जितने आपके जान पहचान वाले, आपके, आपके जैसी विचारधारा वाले लोग हैं, उनको अपने साथ जोड़ो, मंथन करो, देखो कि आपके क्षेत्र में क्या चल रहा है, क्या गलत है, क्या सही है, कैसे अगर कोई अकस्मात सिचुएशन आती है तो आप अपने आप को बचा पाओगे। ये सारी चीज़ें जब तक नहीं सोचोगे ना, तब तक सिर्फ ऐसे ही रोते रहोगे। आज वेस्ट बंगाल, कल को पूरे देश में ऐसा होगा और कोई नहीं बचा पाएगा। गलतफहमी में मत रहिएगा कि कोई आपको बचा लेगा, कोई नहीं बचा पाएगा, क्योंकि वो 35% पूरी तरह तैयार हैं और हम सत्तर पैंसठ सत्तर परसेंट जो भी हैं उनमें से आधे भी तैयार नहीं हैं। और जब हम तैयार नहीं हैं तो हमें कौन बचाएगा? कोई नहीं। इसलिए राजनीति को साइड में रखिए और मैं तो कहता हूँ ध्यान दीजिए। अगर राजनीति को समझते हो, समझ सकते हो तो अच्छे से समझने की कोशिश कीजिए, नहीं समझते हो तो उसको साइड छोड़ दीजिए, लेकिन अपनी चिंता कीजिए, अपने को, अपने परिवार को, अपने समाज को और अपने क्षेत्र को सुरक्षित आप खुद कीजिए। ये राष्ट्र, ये धर्म अपने आप सुरक्षित हो जाएगा। समझ में आ गया तो अच्छी बात है, नहीं समझ में आया तो शुरू करो मोदी को गाली देना। स्पाइनलेस बीजेपी नाम का एक ट्रेंड चलाया जा रहा है। स्पाइनलेस तो है बीजेपी, इसमें कोई दोष नहीं है। स्पाइनलेस क्यों है? स्पाइन क्या होती है? रीढ़ की हड्डी, और राजनीतिक पार्टियों की रीढ़ की हड्डी होती है उनके समर्थक। तो अब आप समझ सकते हैं कि हाँ, डेफिनेटली बीजेपी स्पाइनलेस ही है, रीढ़ की हड्डी बीजेपी में नहीं है। धीरे धीरे बन रही है थोड़ी थोड़ी, कुछ हम जैसे मूर्ख लोग हैं वो उनकी रीढ़ की हड्डी बनने की कोशिश कर रहे हैं। हो सकता है हम सभी अगर थोड़ा सा राजनीतिक विश्लेषण ढंग से करें और इस युद्ध के मैदान को, जो ये गृह युद्ध छिड़ा हुआ है, इसको समझने की कोशिश करें तो हम जीत पाएँगे, वरना जैसा लेफ़्ट कर रहा है वैसा ही हम करने लगे तो कुछ होने वाला नहीं है। लेफ़्ट भी भाजपा को गालियाँ दे रहा है, हम भी भाजपा को गालियाँ दे रहे हैं। वेरी गुड, इससे क्या होगा, लेफ़्ट तुरंत जीत जाएगा। और हारेगा कौन? भाजपा नहीं हारेगी, गलतफहमी में मत रहिएगा। भाजपा के पास तो पीएम का पद बैठा है, भाजपा के तो लोग जो नेता वेता हैं उन सबके पास मलाईदार पद हैं, वो तो खा पी के निकल लेंगे, तुम्हें कौन बचाएगा? इसलिए अपनी सोचो, छोड़ दो भाजपा की, अपनी सोचो और अपने आप को मज़बूत करो, अपने आप को सशक्त करो। यदि आप अपने आप की रक्षा नहीं कर सकते हो तो कोई आपकी रक्षा नहीं करेगा। आशा है आप इस वीडियो को सकारात्मक रूप से समझेंगे, सकारात्मक लेंगे और आज से ही अपने आप को सुरक्षित करने की कोशिशें तुरंत प्रभाव से।